हाय फ्रेंड्स, मेरे YouTube channel Ananya mom vlogs में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो ये देखिए, आज मैं आप लोग से एक बहुत ही स्पेशल रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो मैंने सोचा कि चलो इसमें सिर्फ रेसिपी का ही ब्लॉग ऐड करती हूँ। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ वेज मंचूरियन और नान। तो चलिए आप लोग से मैं ये इसी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। बहुत लोगों का डिमांड आया था कि नान की रेसिपी अच्छे से शेयर कीजिए डिटेल में, तो मैंने सोचा कि चलो मंचूरियन नान दोनों की रेसिपी ऐड कर देती हूँ। तो चलिए चलते हैं। तो ये देखिए, ये पत्ता गोभी जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया है बारीक, और उसके बाद मैंने गाजर को भी कद्दूकस कर लिया है अच्छे से। तो मैं उसे बड़ा बड़ा वैसे नहीं दिखा पाई क्योंकि जल्दी जल्दी में। और यह बीन्स, बीन्स को मैंने चाकू से छोटे छोटे कट कर लिए हैं और फिर मैंने डाला है थोड़ा सा हरा मिर्च, क्योंकि इसके बनाऊंगी मैं पकौड़े, तो उसके लिए तो ज़रूरी है हरा मिर्च, थोड़ा सा तीखापन। तो ये सब हो गया। इन सबको मिक्स करके फिर इसमें मैं डालूँगी अपने स्वाद अनुसार नमक। तो नमक मैं इसमें डालकर इसे 10-15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी, मिक्स करके 10-15 मिनट के लिए छोड़ दूँगी, ताकि इसमें जो भी है पानी वो अच्छे से अब्जॉर्ब कर ले नमक ये, और पानी छोड़ते तो ये जब पानी छोड़ेगा तो 10-15 मिनट बाद मैं इसको फिर हटा के देखूँगी। तो ये देखिए कितना इसमें से पानी पूरा पानी निकल रहा है। तो मैं इसे अच्छे से हाथ से ही दबा दबा कर इसके पूरे पानी को निकाल कर इसे अलग कर लूँगी, ताकि इसमें का जो भी है स्टार्च निकल जाए बाहर। और क्योंकि ऐसे करने पर ना थोड़ा सा गीला रह जाता है, आप इसमें कितना भी आप मैदा या फिर कॉर्नफ्लोर मिक्स करें वो गीला ही रह जाता है। ऐसे अलग से इसको पानी इसका निचोड़ने पर बहुत ड्राई और अच्छे से मिक्स हो जाता है। तो ये देखिए, मैंने दो कटोरी बाउल छोटा सा है उसका दो बाउल मैंने मैदा लिया है और एक बाउल मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर ऐड किया है। तो देखिए इसमें मैंने कॉर्नफ्लोर भी ऐड कर दिया है। उसके बाद मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी और मिक्स करूँगी तो ये बिल्कुल ड्राई रहेगा ज़्यादा, और क्योंकि इसमें पानी नहीं छोड़ा है। और नमक आप जब पहले डालते हैं थोड़ा क्वांटिटी ज़्यादा रखिए, क्योंकि पानी निकलने के बाद इसका इसमें नमक भी कम हो जाता है। तो मैंने माइनर मतलब थोड़ा सा बिल्कुल लाइट नमक मैंने इसमें मिक्स किया था, जो बिल्कुल पता ना चले। तो ये देखिए मैं इसके गोल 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 लड्डू की तरह बना रही हूँ और इसे बनाकर मैं, मैं इसे फ्राई करूँगी पैन में। तो इस तरह से मैंने पहले ही बनाकर थोड़े बहुत रख लिए कि ताकि ऑयल गर्म हो तो फटाफट फटाफट मैं डालती जाऊँ। तो ये देखिए मेरा ऑयल भी गर्म हो चुका है। अब मैं चल रही हूँ इसे तलने। तो ये देखिए मैंने फटाफट इसे डाला है। इसे आपका फ्लेम कम होना चाहिए, ज़्यादा मतलब मीडियम फ्लेम पे रखिएगा, ज़्यादा तेज़ नहीं, नहीं तो पहले ही बार में ये थोड़ा सा लाल हो जाता है या जल जाता है।
तो वो अच्छा नहीं लगेगा। इसे धीमी आंच पर अच्छे से पकाइए ताकि <laughs> जो भी वेजिटेबल है वो अच्छे से पक जाए और टेस्टी लगे। तो इसलिए तो इसमें मैंने थोड़ा सा, मैं बताना भूल गई, इसमें मैंने थोड़ा सा लहसुन अदरक का पेस्ट भी मैं मिक्स किया था, जो मैं बताना भूल गई। तो आप वो भी डाल सकते हैं, जिन्हें मतलब ऑप्शनल है, जो डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। तो इस तरह से धीमे आंच पे धीरे धीरे इन बॉल को अच्छा से पकाइए सुनहला होने तक ब्राउन कलर में। तो उसके बाद फिर इसे निकाल कर फिर मैं इसे अलग रख लूँगी। ये देखिए, इस तरह से धीमे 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 आंच पर इसे पकाना है और ये देखिए कितना सुंदर इसका कलर आया है। और देखिए कोई कोई थोड़ा ज़्यादा भी रेड हो गया है तो यही ध्यान देना है कि ज़्यादा कोई ज़्यादा रेड ना हो ताकि अच्छा लगे। एक कलर का रहता है सब तो अच्छा लगता है। तो ये देखिए अब मैं इसे अलग कर लूँगी और ये देखिए दूसरी तरफ़ मैंने लिया है प्लेट में शिमला मिर्च जो मैंने छोटा में ही कट कर लिया है, लहसुन, अदरक पेस्ट और लहसुन अदरक को मैंने बड़े बड़े कट किए हैं और प्याज को मैंने सारे टुकड़े करके प्याज में दो भाग करके उसे अलग अलग कर लिए उसके पंखुड़ियों को। ये है देखिए मंचूरियन मसाला मिक्स चिंग्स का। तो इसे मैं पानी में पहले से ही घोल कर रख लूँगी ताकि ये अच्छे से मिक्स रह हो जाए। तो इसे मैं पानी में घोल कर और इसे अलग रख लूँगी ताकि अच्छे से ये मिक्स हो जाए। और जब मुझे इसकी ज़रूरत होगी मैं उसे डाल दूँगी। तो इस तरह से तो चलिए इसके लिए मैंने लिया है थोड़ा सा सिरका टमाटो सॉस, चिल्ली सॉस और वो है सोया सॉस। तो इन सब का काम है मुझे तो वो सब मैं डालूँगी इन सब में। तो चलिए फ्रेंड्स बनाते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग बनाते हैं मंचूरियन का ग्रेवी। तो ये देखिए मैंने ऑयल गर्म हो चुका है, उसमें मैं पहले डाल रही हूँ हरा मिर्च, उसके बाद मैं इसमें डालूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट और जो मैंने बड़ा बड़ा अदरक लहसुन को कट किया है वो भी डालूँगी। और इसमें आप अदरक और लहसुन, अदरक ज़्यादा मतलब क्वांटिटी में हो तो ऐसे भी चाइनीज़ का एक खूबी है कि इसमें अदरक और लहसुन बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में रहता है तो आप जितना ज़्यादा डालिए उतना अच्छा टेस्ट आएगा। तो इसे मैं हल्का सुनहरा होने तक ही भूनूँगी, ज़्यादा नहीं। और उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी प्याज अपने, सॉरी शिमला मिर्च मैं पहले डालूँगी, बहुत लोग प्याज डालते हैं, तो मैं डालूँगी शिमला मिर्च। तो इसे धीरे धीरे धीमी आंच पर इसे फ्राई करना है। फ्लेम ज़्यादा हाई नहीं रखना है, मीडियम फ्लेम रखना है और धीरे धीरे ये ताकि पके, क्योंकि शिमला मिर्च थोड़ा हार्ड होता है। और उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी प्याज, जिसे मैंने एक छोटा छोटा प्याज था तो उसे दो भाग किया और उसको सारे पंखुड़ियों को, उनके सारे स्लैक स्लैक को मैंने अलग कर दिया है। तो मैंने इस, मैं इसमें हल्का सा हल्दी डालूँगी, माइनर, थोड़ा सा गोलकी जीरे का पाउडर और थोड़ा सा मैं बस ये डालकर उसके बाद मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा सोया सॉस ताकि अच्छा सा कलर आए। तो ये देखिए मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सोया सॉस।
ऐसे वो जो चाइनीज़ का मसाला है उसमें सब चीज़ रहता है, उतना कोई ये नहीं है। और सिर्फ मैंने उसमें डाला है चिल्ली सॉस और थोड़ा सा विनेगर और थोड़ा सा मैंने इसमें डाला है टोमेटो सॉस। तो अगर आप ये नहीं भी डालेंगे और सिर्फ वो मसाले डालेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, वो भी हो सकता है, उससे भी काम चल जाएगा। पर मैं थोड़ा टेस्ट ज़्यादा ये करने के लिए, बनाने के लिए मैंने ये डाला है। तो चलिए अब इसमें मैं डालती हूँ चिंग चाइनीज़ मसाला, जो मैंने पहले से पानी में घोल कर रख लिया था। उसे डालने के बाद धीरे धीरे उसे चलाना है। और ये देखिए जैसे ही डाला वो गाढ़ा होने लगा तो मैं फटाफट इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूँगी। और वही पानी है जो मैंने सारे वेजिटेबल को निचोड़ के जो पानी निकाला था स्टार्च, उसी को मैं इसमें यूज कर रही हूँ। उसे आप फेंकिए मत, क्योंकि उसमें सारे सब्ज़ी का प्रोटीन उसी में है मेन, तो उसे फेंकिए मत, उसे बाद में आप इसमें यूज कर सकते हैं। तो मैं वही स्टार्च इसमें डाल रही हूँ। और ये देखिए मेरा ग्रेवी बिल्कुल गाढ़ी और बॉईल होने लगी। धीरे धीरे आंच पर इसे बॉईल कीजिए। जब ये अच्छे से बॉईल होने लगे तो उसमें जो मैंने बॉल बनाया है मंचूरियन बॉल, उसे इसमें डाल देंगे धीरे धीरे। पर हाँ, वो डालने के बाद ज़्यादा इसे नहीं पकाएंगे, नहीं तो कभी-कभी ऐसा होता है कि सारे बॉल गल जाते हैं ज़्यादा इसे पकाने पर, ज़्यादा ग्रेवी को पकाने पर। तो देखिए और ग्रेवी बॉईल हो रहा है और उसके बाद मैंने इसमें बॉल डाल दिए सारे और बहुत अच्छा लग रहा है। मैं इसे बस थोड़ा थोड़ा देर मुश्किल से एक दो मिनट बस इसे पकाऊंगी और इसके बाद इसके ढक कर मैं रख दूंगी ताकि ये अच्छे से ऑब्जर्व कर ले मसाले। तो चलिए हमारी मंचूरियन, हमारा मंचूरियन रेडी हो चुका है और बहुत ही टेस्टी और यमी सा दिख रहा है, ये देखिए। तो चलिए चलते हैं हम नान की ओर। तो नान में मैंने मैदा ले लिया है, उसमें मैंने थोड़ा सा मीठा सोडा डाला है, थोड़ा सा चीनी डाला है, थोड़ा सा मैंने उसमें नमक डाला है और उसे रिफाइन से मोइन कर दिया है। उसके बाद फिर उसे मैं दही से अच्छे से गूँथ लूँगी और ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं डालना है सोडा, मैदा और चीनी और चीनी और नमक अपने स्वाद अनुसार। चीनी थोड़ा ज़्यादा डालिए क्योंकि नान ऐसे भी मीठा होता है। तो उसे मैं दो तीन घंटे के लिए मैंने उसे रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया था गूँथ कर। और ये देखिए कितने अच्छे से ये फूल चुका है और कितना नरम हो चुका है, ये आप खुद देख रहे हैं। ये दो तीन घंटे बाद मैंने इसे निकाला था। तो उसके बाद मैं इसे बनाना शुरू करूँगी। तो ये देखिए मैंने हल्का सा बस इसमें मैदा लगाया है और मैं अपने स्लैब पर ही इसे अच्छे से बेल रही हूँ और ऊपर मैं हल्का सा पानी लगा रही हूँ। पानी थोड़ा ज़्यादा ही लगाइए, कम नहीं लगाइए, नहीं तो कभी भी वो छूट छूट कर गिर भी सकता है। तो उसे मैं पानी की तरफ से ही तवे पर रख दूँगी और थोड़ा देर उसे वैसे ही गर्म करूँगी और फिर उसके बाद मैं तवे पर उसे उल्टा, तवे को उल्टा पलट कर इस तरह से गैस पे इसे पकाऊंगी। तो नान तो ऐसे बहुत लोग वो लोग चूल्हे पर पकाते हैं, पर हम लोग गैस पे इसी तरह से नान बनता है। और ज़्यादा देर इस मैदे को फूलने के कारण ये इतना सॉफ्ट, इतना स्पंजी रहता है कि मत, मतलब बहुत ही टेस्टी, बहुत ही नरम बनता है। तो ये देखिए हमारा नान रेडी है, तैयार हो चुका है और इधर हम थाली तैयार कर रहे हैं। तो देखिए एक बाउल में मैंने रख लिया है मंचूरियन और फिर मैंने रखा है एक नान और फिर मैंने थोड़ा सा बना लिया था, सोचा कि चलो नान और मंचूरियन बना रही हूँ तो थोड़ा सा राइस भी बना लेती हूँ। तो मैंने ऐसे ही नॉर्मल फ्राई राइस बना दिया था, जीरा राइस, तो वो रखा है जीरा राइस। तो चलिए फ्रेंड्स, हमारा आज का डिनर रेडी हो चुका है और हमारी ये रेसिपी रेसिपी भी कंप्लीट हो चुकी है। नान, मंचूरियन और जीरा राइस की मैंने कोई रेसिपी नहीं दी, फिर भी मैंने बनाया था। एक्चुअली मैं तो चलिए आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट्स करके।